नमस्ते फ्रेंड्स, मैं सविता आर्या एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel my health treasure पर। आज हम फिर से एक बार आ गए हैं अपनी वाटिका श्री श्री नवग्रह वाटिका में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक अनोखा फल। मेरे लिए तो अनोखा ही था और शायद यूँ कहूँ तो अपनी आँखों से देखती तो विश्वास भी नहीं होता। यहाँ देखने से पहले मुझे यही लगता था कि कैक्टस जो है वो सिर्फ रेगिस्तान में उगता है या एक सजावट के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला पौधा है। फिर वाटिका में देखा उस पर फूल आए और फल भी, और जब इसके बारे में पढ़ा और जाना तो ये भी देखा कि ये सिर्फ फल आते ही नहीं हैं, ये फल बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर भी हैं। इसके फल में हमें vitamin E, vitamin C, vitamin K और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट, पोटाशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम मिलता है। आइए पहले दिखाती हूँ आपको फल कैसे होते हैं, किस तरह से उन्हें खाया जाता है, कैसे तोड़ा जाता है, क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। चलिए लेकर चलते हैं, आपको दिखाते हैं कैक्टस का फल। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके पेड़ पर बहुत सारे कांटे हैं। कैक्टस है तो कांटे तो होंगे ही, पर इसके पेड़ पर ही नहीं, इसके फल पर भी बहुत सारे कांटे होते हैं, तो हम सीधा हाथ से नहीं तोड़ सकते। आप चाकू लीजिए और इसे इस तरह से। इसके अलावा आप देख सकते हैं कलर। इसके अलावा आप कोई मोटा कपड़ा लेकर भी इसके फल को तोड़ सकते हैं। आइए दिखाते हैं अब कैसे हमें इस फल को खाना है। एक ही फल काफ़ी है आप लोगों को दिखाने के लिए। रोक दे। सबसे पहले हमने जो यहाँ तरीका ढूंढा है इसके लिए, तो हम एक बर्तन में पानी लेते हैं और उसमें इस कैक्टस फ्रूट को डाल देते हैं कुछ देर के लिए और इसे हिलाते रहते हैं। इसके फ्रूट को खाने में जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है वो ये आती है कि जो इसमें कांटे हैं वो बहुत बारीक हैं। अगर आपने गलती से भी इसे हाथ से छू लिया सीधा, तो इतने बारीक कांटे आपके हाथ में चले जाएंगे। वो निकालना भी मुश्किल है क्योंकि वो नज़र नहीं आते हैं, बहुत ज़्यादा बारीक हैं। इसे थोड़ा हिलाइए धीरे धीरे, कुछ देर बाद छोटे-छोटे कांटे जो है वो बाहर आ जाएंगे। या आप कोई मोटा कपड़ा लेकर इसे ज़ोर से रगड़ सकते हैं। इसके अलावा तीसरा जो तरीका है वो है कि आप इसे किसी चिमटे से पकड़कर इसे आग पर हल्का हल्का जला सकते हैं, तो इसके जो कांटे हैं बहुत छोटे होते हैं, बहुत बारीक, वो जल जाएंगे। इसे घुमा देते हैं पानी में थोड़ा अच्छे से, निकाल लेते हैं वापस से कटोरी में, पानी नीचे डाल देती हूँ। और अब इसे अभी भी थोड़ी सी सावधानी के साथ ऊपर से पकड़िए और हल्का हल्का छीलिए।
खाने में भी बहुत टेस्टी है। एक बात और मुझे इसके बारे में पता चली कि ये फल जो है वो ऑनलाइन बिकता है। क्यों बिकता है? क्योंकि बहुत सारे जो हमारे रनर्स हैं उन्हें स्टेमिना मिलता है इस फल से। स्टेमिना के लिए वो इस फल को खाते हैं। आप गूगल पर जाएंगे, अगर ये डालेंगे, बहुत सारे अलग-अलग नाम से इसे जाना जाता है। Cactus fig, prickly pear, नागफनी का फल, और भी बहुत सारे नाम हैं। हर क्षेत्र में अलग-अलग नाम से इसे जाना जाता है। तो आप गूगल पे जाएंगे और डालेंगे कैक्टस फ्रूट या फिर प्रिकली पियर, तो आपको दिख जाएगा वहाँ ऑनलाइन ये फल बिकता हुआ। इसके साथ-साथ ये हीमोग्लोबिन बढ़ाने का, खून बढ़ाने का काम भी करता है। हमारे खून में जो ऑक्सीजन का स्तर है उसे बैलेंस करता है, नियंत्रित करता है और स्टेमिना बहुत अच्छा मिलता है हमें इससे। साथ ही ये कैंसर के रोगियों के लिए भी बहुत अच्छा फल है। अगर आपको, या यूँ कहूँ, जो इस फल का नियमित सेवन करते हैं तो उन्हें ऐसी किसी गंभीर बीमारी से जूझना ही नहीं पड़ेगा। कलर इसका आप मेरे हाथों पर देख सकते हैं, आप देख सकते हैं हाथ कैसे हो गए हैं। और इसके साथ ही ये डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए, जो लोग मोटापे का शिकार हैं, आप देख सकते हैं फल अंदर से हल्के हल्के से बीज, पर बीज भी खा सकते हैं हम इसके, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। और ये जिन लोगों को दिल की बीमारी है, कोलेस्ट्रॉल की समस्या है, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब मेरा तो मानना ये है कि कोई भी फल हम बीमारी में ही क्यों खाएं, क्यों ना उसको पहले ही उसका सेवन कर लें कि वो नौबत ही ना आए। चलिए टेस्ट दिखाते हैं आपको। वैसे मैं पहले टेस्ट कर चुकी हूँ, पर आपके लिए फिर से एक हम्म, कुछ कुछ स्ट्रॉबेरी जैसा स्वाद है इसका, खट्टा मीठा फल है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आज मैंने आपको दिखाया कैक्टस फिग, जिसे हम प्रिकली पियर, हम तो कैक्टस फ्रूट ही बोल देते हैं अपनी आम भाषा में, अपना फल। यहाँ जब तक मैंने खुद, मुझे लगता है ये एक नई चीज़ है हम सबके लिए, क्योंकि जब तक मैंने खुद वाटिका में इसे नहीं देखा था मुझे विश्वास ही नहीं था कि कैक्टस पर फ्रूट भी आ सकते हैं। फिर जब सुनील जी से लाए थे, उन्होंने बताया, मैंने उनकी बात पर भी ये कहूँ नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, कैक्टस पर फ्रूट हमने नहीं सुना। फिर जब इस पर फल आए, फूल आए, फल आए, तो मैंने इसके बारे में गूगल पर भी बहुत पढ़ा, जाना इसके बारे में। हमारे लिए एक नई चीज़ है, पर मैंने कुछ समय पहले यूट्यूब पे एक वीडियो देखी थी जहां उत्तराखंड में टूरिस्ट जो हैं वहां ये फल आम बिकता है, टूरिस्ट इसे ख़रीदते हैं। जाहिर सी बात है, हम भी अगर किसी नई जगह पर जाएंगे और कोई नया फल हमें मिलेगा या कोई नई चीज़ मिलेगी टेस्ट करने को, तो हम ज़रूर करेंगे। बहुत अच्छा स्वाद है इसका, खट्टा मीठा स्ट्रॉबेरी जैसा टेस्ट है।
अगर आप लोगों में से कुछ इसे टेस्ट करना चाहते हैं, मेरे नियर अबाउट जो हैं वो आ सकते हैं हमारी वाटिका में, टेस्ट भी कर सकते हैं। और मैं चाहूँगी आप अपने घर में या नियर अबाउट बहुत थोड़े एरिया में, बहुत हार्डी प्लांट है, बहुत लेस केयर में, बहुत कम केयर इसे चाहिए, अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। अब हमने इसे मल्टीप्लाई कर लिया है। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मैं एक नई चीज़ आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब और वीडियो को कर दें लाइक और कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं कैसा लगा आपको हमारा कैक्टस फिग। मिलते हैं अगले वीडियो में।